रादिका एक यंग लड़की है जिसने हमें कॉंटेक्ट किया है वो पिस्जी ओड़ी से सफर हो रही है उसे जानना है उसे बहुत चिंता है कि क्या पिस्जी ओड़ी उसके हैर लॉस का कारण है चलिए हम उसे बात करके उसकी मदद करने की कोशिश करते हैं क्रण प्रोब्लम से kinda pace Q. मुझी आड़त चलिएा परेंट मुझी अर्ड़ी ओक़िए और उसके हैणा जिए जो nella करे दोम भीर्क्रा जह बनाट्विट करने मसा का है आख समजना कि पिस्जी कि अच दिए परें मुझी नचा? पीसी ओडी है इसे लिए हैर लॉज है या मतलब क्या सो आप है कि इस चीज मुझे बताइए पीसी ओडी अभी यह कभी डेड़ साल दो साल पहले कब से है यह आपको कितने दिन हो गए डॉक्टर को दिखा कर नाइन मांस हो गए और आपका कुछ वेट बढ़ रहा है या कुछ वजन बढ़ रहा है आपको कुछ मेंस्ट्रॉल इर्रेगूलर होते है या बहुत लंबे लंबे दिन के बाद होते हैं महने के महने होती है या इर्रेगूलर होता है ओके तो यू आर हाविंग इर्रेगूलर मेंसेस वेट गेन एंड हैर लॉस्ट्रॉज शी आपके जो गाइनेक लोजिस्ट है उन्होंने जो डाइगनोसिस किया है वो तो जरूर पीसी ओडी रहेगा लेकिन पीसी ओडी के पेशन्ट में वेट लाश होना ये जरूरी है क्योंकि वहां relation है है लाश होने में और पीसी ओडी में पीसी ओडी में क्या हो जाता है पॉलिस्टिक ओवेर्यियन डिसीज रहता है याою सिन्डूम वो से बोलते है वहां फॉलिकल इम्मेचूर फॉलिकल तयार हो जाते हैHO और यो फॉलिकल से जो हॉर्मोन से वो तयार ज़ादा होने लगते है एंडरोजन हॉर्मोन याने मेल सेक्स हॉर्मोन फीमेल में ज़ादा तयार होने लगते है जो female में estrogen जादा रहना चाहिए, उसकी जगह estrogen के साथ-साथ, testosterone भी जादा होने लगता है, और आपको मालूम है, testosterone is again converted into dihydrotestosterone, और dihydrotestosterone आपके बालों को thin बनाता है, वो sensitive बन जाते है होर्मोन को, वहां का blood supply कम हो जाता है, या वहां वो जो बाल रहते है, वो बाल weak होनी की वज़े से वहां से जड़ने लगते हैं, तो this is due to hormonal changes, PCOD में जो hormonal changes होती है, उसकी वज़े से आपके बाल जड़ने लगते हैं, और एक PCOD की वज़े से और एक चीज होती है, वो है कि PCOD में insulin resistance चालू हो जाता है, याने आपके शरेर में जो insulin नाम का जो hormon रहता है, वो hormon जो रहता है, वो ज़्यादा तयार होने लगता है, और वो hormon को body, जो insulin जो hormon है, वो hormon को body में resistance तयार होने लगता है, और insulin का resistance तयार होने के बाद, again estrogen आपका जो रहता है, वो again it gets converted into androgen, तो androgen की और मातरा बढ़ने लगते है, आपका weight बढ़ने लगता है, आपको जहाँ नहीं चाहिए, वहाँ बाल आने लगते है, और जहाँ है बाल, वहाँ से बाल जढ़ने लगते है, याने scalp के बाल thinning होता है, जढ़ने लगते है, shortening होता है, और baldness होने के chances है, लेकिन जैसे male में, क्योंकि आपको PC audio होने के बाद, male जैसे hormone ज्यादा secret होनी की वजह से, जहाँ नहीं चाहिए, वहाँ बाल आने लगते है, जैसे male को beard area में बाल रहते है, chest पे बाल रहते है, abdomen पे बाल रहते है, वैसे आपको भी यहाँ के बा बाल रहते है, में ज्यादा होने लगता है, और यहाँ जहाँ न चाहिए, वहाँ भी बाल आने लगते है, तो आपको बहुत अच्छी तरह से PCOD की अच्छी तरह से treatment करना पड़ेगा सिर्फ दवा की treatment PCOD में useful नहीं है आपकी दवा की treatment तो आपके gynecologist या dermatologist आपके करेंगे hair loss की treatment आपके dermatologist करेंगे hair loss कम करने के लिए thinning कम होने के लिए बहुत सारी treatment available है जिससे आपके बाल जढना कम हो सकता है thinning होना कम हो सकता है और अच्छी तरह से आपको treat हो जाएगा लेकिन अगर आपने PCOD में आपके lifestyle में थोड़ा सा change कर दिया बदलाव कर दिया exercise अच्छा किया आपका जो बढ़ता हुआ weight है उसे बहुत कम कर दिया तो बहुत बार ये PCOD along with medicine या without medicine वो PCOD पूरी तरह से कम हो सकता है पूरा normal आपकी ओर ही हो सकते है पूरे normal hormone आने लगते है और जो आपका badness बढ़ रहा है वो बढ़ने के chances और कम हो जाते है या जितने बाल है उतने रह जाते है जो अभी thin हो गए है premature जड़ रहे है जिसके energy phase पूरी नहीं हो रहे है उसको दवा दे के nutrition दे के अच्छी lifestyle करके exercise करके वो बाल फिर हम लोग बढ़ा सकते है जाड़े कर सकते है thinning बाल या जड़ना भी उसका normalize कर सकते है तो PCOD androgen hormone ज़्यादा तयार हो जाता है और DHT की वज़े से बाल जड़ने चालू हो जाते है insulin resistance की वज़े से हो जाते है कुछ PCOD patient में thyroid की भी problem आ जाते है तो बहुत सारे hormonal problem आने के वज़े से आपके बाल जड़ने के आसार है और जड़ते है तो आपको थोड़ा lifestyle थोड़ी दवा ये करके PCOD को control करना है simultaneously आपकी जो hair है उसे ठिक करने के या loss हो रहे है वो अच्छी तरह से loss कम करने के लिए हम लोग कोशिश करेंगे I think मैंने आपको अच्छी तरह से इस समझाने की कोशिश किये है PCOD leads to hair loss yes बहुत सारे लोगों female में PCOD है तो hair loss हो सकता है लेकिन उसे treatment भी है I think I have satisfied you regarding your PCOD and hair loss problem तो आपके बाल अच्छे रहे, exercise कीजिए lifestyle change कीजिए दवा लीजिए और जो बचे हुए hair है उनको भी बचानी की कोशिश कीजिए ओके, all the best thank you 嗎 हाग उनको भी राई और लिए कीजिए